नमस्कार दोस्तों दोस्तों आपका स्वागत करता हूं मैं अपने YouTube channel Dinesh Rajvanse पर। मित्रों, आपका आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक ऑस्ट्रेलियन, फ्रेंच, विम्बलडन और यूएस, विम्बलडन और US ओपन जो Tennis Tournament हैं उनसे संबंधित विजेताओं से प्रश्न आ जाते हैं मित्रों, तो नोट कर लीजिए इन्हें कहीं बहुत ही शानदार ट्रिक के साथ देखिएगा, याद हो जाएंगे। इस वीडियो को थोड़ा सा ध्यान से देखिए, नोट करते जाइएगा जल्दी से। मित्रों चार होते हैं ग्रैंड स्लैम एक साल में। साल के चार ग्रैंड स्लैम Tennis Tournament कौन से हैं, ये रहे आपके सामने नीचे, Australian Open, French Open, Wimbledon open और US ओपन। एक साल में मित्रों चार Tennis Tournament हो जाते हैं। ये चारों के नाम हैं और वो कहाँ खेले जाते हैं वो आपके सामने, उसी के सामने अलग है, आ, कत्थई कलर में दिया गया है। ऑस्ट्रेलियन ओपन कहाँ खेला जाता है? हार्ड कोर्ट पर। जो साल का पहला और साल का आखिरी है, दोनों हार्ड कोर्ट पर खेले जाते हैं। साल का पहला होगा ऑस्ट्रेलियन, साल का अंतिम होगा US ओपन। तो दोस्तों ये दोनों हार्ड कोर्ट पर खेले जाते हैं। और दोस्तों दूसरा है जो साल का दूसरा Tennis Tournament French Open, वो क्ले कोर्ट पर, मीन्स मिट्टी के लाल बजरी कहते हैं ना, क्ले कोर्ट कहलाता है दोस्तों। वो French Open होता है, क्ले कोर्ट पर खेला जाता है। तीसरा है दोस्तों Wimbledon open, ये ग्रास कोर्ट पर खेला जाता है, जो हरी घास होती है उस पर खेला जाता है, ये ग्रास कोर्ट होता है Wimbledon open खेलने वाला। ओके दोस्तों, तो ये चारों कोर्ट आपको याद हो जाने चाहिए किस पर खेले जाते हैं, क्वेश्चन बन जाता है यहाँ से, तो कर लीजिए इसका याद। ऑस्ट्रेलियन ओपन और साल का अंतिम US ओपन, ये दोनों हार्ड कोर्ट पर, French Open क्ले कोर्ट पर और Wimbledon grass open grass court पर खेला जाता है। दोस्तों अब पुरुष एकल विजेताओं की सूची है आपके सामने 2019 में किसने जीता है ये चारों को, वो देखिएगा। दोस्तों ये ट्रिक है आपके सामने, नोवाक जोकोविच सर्बिया लिखा हुआ है, राफेल नडाल स्पेन लिखा हुआ है। दोस्तों ये खिलाड़ी हैं, पूछ लेता है किस देश से हैं, तो नोवाक जोकोविच किस देश के हैं, सर्बिया के। राफेल नडाल नडाल किसके हैं, स्पेन के। दोस्तों इन दो के नाम लिख लेना है बस। नोवाक जोकोविच किससे हो रहा है, एन से, राफेल नडाल are से, बस इन दोनों के नाम पकड़ लीजिए एन आर, और लिख दीजिए चारों Tennis Tournament के सामने क्रम से चारों को लिख लीजिए, Australian Open, French Open, Wimbledon और यूएस। बस चारों में लगा दीजिए एन आर लिया ना नाम, बस एक में एन आर, एन आर, फिर एन आर, तो ये चारों हो गए। पहले में एन, दूसरे में आर, तीसरे में एन, फिर आर। ये ट्रिक है हमारी दोस्तों। तो ऑस्ट्रेलियन ओपन एन कौन था, नोवाक जोकोविच। किसने जीता ऑस्ट्रेलियन ओपन? नोवाक जोकोविच, सर्बिया के थे। दूसरा जो साल का था French Open, वो किसने जीता, आर, राफेल नडाल। तो ये किसके हैं, स्पेन के दोस्तों। Rafael Nadal R French Open विजेता। अगला दोस्तों Wimbledon open किसने जीता, फिर नोको नोवाक जोकोविच सर्बिया के, उन्होंने जीता विम्बलडन। जो कहाँ खेला जाता है दोस्तों, विम्बलडन ग्रीन घास पर। दोस्तों यूएस ओपन लास्ट है जो अंतिम, वो किसने जीता था? मित्रों तीन तो पढ़ चुके हैं, अंतिम यूएस ओपन की बात करेंगे तो फिर आ जाएगा आर. तो दोस्तों आर से कौन थे? राफेल नडाल ने जीता है यूएस ओपन। दोस्तों चारों क्लियर हो गए, नोट कर लीजिए एक बार और याद कर लीजिए। दोस्तों अगला आपके सामने महिला एकल विजेता जो वोवेन Tennis Tournament जीता है 2019 में, किसने जीता है? देखिएगा चारों का क्रम ए एफ डब्ल्यू यू है तो पहचान गए होंगे। ए से ऑस्ट्रेलियन, एफ से फ्रेंच और डब्ल्यू से विम्बलडन और यू से यूएस ओपन। तो ये चारों हैं दोस्तों। अब देखते हैं इनके विजेता महिला कौन थे। ऑस्ट्रेलियन ओपन पहला है तो उसे नाओमी ओसाका ने जीता दोस्तों। अब याद करने के लिए ट्रिक, ऑस्ट्रेलिया में आस निकल रहा है और विजेता नाओमी ओसाका, तो आस वहाँ भी ओसाका, आस ऑस्ट्रेलिया ओसाका, तो याद आ गया होगा। ऑप्शन आपको पहचान जाएंगे, थोड़ा सा दिमाग में रिकॉल कर लेना इसको। अगला है दोस्तों दूसरा French Open. French Open दोस्तों किसने जीता? एशले बार्टी, सामने नाम लिखा हुआ है तो एशले बार्टी ने जीता। अब दोस्तों इसकी ट्रैक सोचते हैं। देखिएगा French Open किस कोर्ट पर खेला जाता था? क्ले कोर्ट पर, मीन्स मिट्टी के कोर्ट पर। तो दोस्तों ट्रिक इसकी ये है कि मिट्टी के कोर्ट पर खेलने के लिए मेंटली फ्रेश होना पड़ेगा, बस ये हमारी ट्रिक है। मिट्टी के कोर्ट पर खेलना है तो कैसा होना पड़ेगा? फ्रेश। फ्रेश तो वर्ड निकल आएगा फा, फ्रे, French Open. और एस, एस किस में निकल रहा है? एशले बार्टी। तो याद आ गया, French Open मिट्टी के कोर्ट पर खेला जाता है और खेलने के लिए मेंटली फ्रेश होना पड़ेगा। तो फ्रेश, फ्रेंच और एस से एशले बार्टी। ऑप्शन आपको दोस्तों टिक करने के लिए हिट आ जाएगा दिमाग में तुरंत और आप कर ले जाएंगे क्वेश्चन। दोस्तों अगला देखते हैं तीसरा, Wimbledon open किसने जीता? तो Wimbledon open सिमोना हालेप ने जीता है दोस्तों। किसने जीता? सिमोना हालेप। दोस्तों ये किस पर खेला जाता है? घास के कोर्ट पर। इसको भी ट्रैक से दोस्तों करते हैं। तो मित्रों घास याद करिएगा, क्रिकेट मैच घास होती है ना तो स्विंग मिलता है गेंद को, तो याद रखिए। ये देखिए सिमोना हालेप और एक खिलाड़ी हैं और ये गेंद ऐसा होता है कोर्ट, ग्रा, ग्रास का कोर्ट होता है। तो दोस्तों सिमोना हालेप जो ऐसा व्यक्ति जिसने घास पर अच्छे से सीम रखा, कैसी बॉल को कैसी पोजीशन में रखा? सेम पोजीशन में, जिससे वो आप कोई जीत नहीं सका। सिमोना ने इतनी अच्छी से सीम रखा पोजीशन गेंद की, एक बॉल की, जिससे वो पिटी नहीं, वो किसी ने उसको हरा नहीं पाया। तो दोस्तों विंबलडन ओपन ग्रास कोर्ट पर खेला जाता है, बॉल की पोजीशन कैसी रखी? सेम स्विंग, तो सिमोना सेम पोजीशन, तो सिमोना हालेप। दोस्तों याद आ जाएगा ऑप्शन आपको, रट लीजिए इसको, सुन लीजिए सही से दोस्तों, एक बार एयरफोन लगा के कानों में सुनिएगा इन ऑप्शनों को, इन ट्रिकों को। ओके दोस्तों, अगला मित्रों लास्ट का U, U means US Open. US Open किसने जीता? बियांका एंड्रीस्कू। मित्रों इनके नाम में ही ट्रिक छिपी हुई है, देखिए एंड्रीस्कू। साल का अंधे अंतिम Tennis Tournament कौन सा होता है? यूएस।
तो एंड्री एंड अंतिम, बस पकड़ लीजिए यहीं पर। अंतिम Tennis Tournament किसने जीता? ये आपका बियांका एंड्रीस्कू ने जीता है। तो मित्रों याद रखिएगा, अंतिम टूर्नामेंट you US open और एंड्रीस्कू एंड अंतिम। ओके दोस्तों, तो ऐसे याद रखिएगा। चलिएगा दोस्तों, मैं एक बार रिपीट कर दे रहा हूँ चारों ट्रिकों को। ए ऑस्ट्रेलियन ओपन, आस ओसाका, नाओमी ओसाका। मित्रों नाम में ही छिपा हुआ है आस ओसाका ऑस्ट्रेलिया। ओके दोस्तों, अगला है French Open एस्ले बार्टी। दोस्तों ये कहाँ खेला जाता है था? ट्रैक ये थी कि मिट्टी के कोर्ट पर। तो मिट्टी के कोर्ट पर खेलने के लिए मेंटली फ्रेश होना चाहिए, तो फ्रेश से फ्रेंच और एस से एस्ले बार्टी। ओके दोस्तों, मित्रों समझ में आ रही है ट्रिक। दोस्तों तीसरा था क्या था? Wimbledon open, वो कहाँ खेला जाता था? ग्रीन घास पर। तो ग्रीन घास जब पिच पर होती थी क्रिकेट में याद होगा, तो बॉल, बॉल कैसी होती थी? स्वीम, सीम, स्विंग होता था। तो बस यही ट्रिक थी। बॉल को घास पर जो अच्छे से सीम रखता था वो कौन थी? सिमोना हालेप। जिसने दोस्तों बॉल को अच्छे से सीम रखा वो थी सिमोना हालेप। तो विजेता घोषित हुई विंबलडन की। ओके दोस्तों, अगली ट्रैक थी US Open, लास्ट था यूएस, अंतिम टूर्नामेंट था टेनिस और विजेता थी बियांका एंड्रीस्कू। तो बस ट्रैक यही थी दोस्तों। साल का अंतिम एंड, साल के एंड में कौन सा टूर्नामेंट? US Open और विजेता एंड्रीस्कू, बियांका एंड्रीस्कू। तो दोस्तों ऑप्शन मिलने पर आपको तुरंत दिमाग में आ जाएंगे। और मित्रों मैं इसका एमसीक्यू मॉक टेस्ट आपको कल तुरंत उपलब्ध करा दूंगा सुबह। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा लेना अगर चैनल पर नए हो, जिससे आपको कल का वीडियो भी प्राप्त हो सके। मित्रों वीडियो कैसा लगा बताइएगा। Thanks for watching video. जय हिंद, जय भारत मित्रों।